नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज से हम शुरू कर रहे हैं 9th class के NCERT। मैंने सोचा है कि आ, स्कूल लेक्चरर और जो स्कूल लेक्चरर और कॉलेज लेक्चरर दोनों की ज्योग्राफी शुरू करने के लिए, जैसे कि मैं वो सारी ज्योग्राफी आपको नोट्स से और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाऊँगी, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि बिल्कुल ज़ीरो लेवल से तैयारी कर रहे हैं, मतलब जिन्होंने अभी ग्रेजुएशन पास आउट ही करी है, है ना, और जिन्होंने अभी एमए पास करी है। बहुत सारे लोग तो मतलब एमए पे ध्यान नहीं देते हैं, जैसे प्राइवेट कर ली है एमए, तो उन लोगों के लिए कि एक बार हमारा बेस ज़रूर क्लियर होना चाहिए। तो बेस के लिए हम ज्योग्राफी मतलब NCERT पढ़ लेते हैं। और वास्तव में अगर दोस्तों देखो तो हमारा नेट का सिलेबस ज्योग्राफी का, हमारा फर्स्ट ग्रेड का सिलेबस और हमारा कॉलेज लेक्चरर का सिलेबस, यही नाइन से ट्वेल्थ तक की ज्योग्राफी है, इससे बाहर कुछ भी नहीं आता है, है ना। तो मतलब आप अभी जो फर्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम हुआ है ना, तो मैं अभी मेरे स्कूल में जैसे टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों को ज्योग्राफी पढ़ा रही हूँ, मैं रोज़ उन बच्चों को जब भी मतलब मैं पेपर दे के जाती हूँ और जब भी पेपर में से मतलब उनकी बुक में से कोई क्वेश्चन आता है, मैंने उनको कितने क्वेश्चन बता दिए कि बेटा देखो ये मैंने समझाया, ये आपके फर्स्ट ग्रेड में आया, ये इसमें आया, ये इसमें आया। तो मतलब मैं उन लोगों को अभी बोलती हूँ कि आप इस लेवल से अभी इतने कंसेप्ट क्लियर रखो कि आप जब कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी देने लगो तो आपको हल्का सा भी बर्डन नहीं लगे। तो इसलिए, और आप जानते हो कि किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए NCERT बहुत ज़रूरी है। तो हालांकि हम थोड़ा जल्दी पढ़ेंगे और आप चिंता मत कीजिए, आपको स्कूल लेक्चरर कॉलेज लेक्चरर के बिल्कुल जो भी मतलब सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं नोट्स तैयार कर रही हूँ वो नोट्स के अकॉर्डिंग ही पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक डेढ़ महीने में हम इन चारों क्लासों की NCERT पढ़ लेते हैं, ताकि हमारे बेसिक कंसेप्ट, मतलब बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने तैयारी शुरू ही करी है, उनके बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं। ये हमारे नाइन्थ की NCERT है जो मैंने हिंदी में डाउनलोड कर ली है, और इसमें कुल लेसन है देखो छः पार्ट हैं इसमें टोटल, और ज़्यादा कुछ पेजेस भी नहीं हैं। देखो एक से लेकर चौंसठ तक के पेज है। बच्चों के मतलब बिल्कुल हमको एक ज़ीरो लेवल से पढ़ाई जाती है NCERT किताबों में, यही है, मतलब कुछ भी बकवास नहीं, बिल्कुल कंसेप्ट एकदम क्लियर करे जाते हैं ना, ऐसे रटंत टाइप चीज़ें कुछ नहीं होती है। और बहुत अच्छी बात है, अपने आरबीएससी में भी अब यही बुक चल रही है, हम लोग यही बुक पढ़ाते हैं बच्चों को, तो कोई ज़्यादा बड़ी किताब नहीं है, जल्दी जल्दी हम सारा पढ़ लेंगे, ठीक है। मैंने वैसे पहले शुरू भी करी थी, तो एक मेरी आदत बहुत गंदी है, मैं बहुत ज़्यादा समझाती हूँ, तो कोशिश करूँगी कि थोड़ा कम समझाऊँ, क्योंकि आप लोगों का जो लेवल है मेरे साथ जो जुड़े हुए हैं वो मोस्टली फर्स्ट ग्रेड, नेट और कॉलेज लेक्चरर की तैयारी करने वाले बच्चे हैं। तो मैं एक मतलब आप लोगों से उम्मीद करती हूँ कि आपकी मतलब ये बेसिक चीज़ें तो क्लियर ही होंगी, लेकिन फिर भी अगर हम एक शुरुआत कर ही रहे हैं तो बेसिक चीज़ों से शुरुआत करें, ठीक है।
तो भारत विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में से एक है। पिछले पाँच दशकों में भारत ने सामाजिक आर्थिक रूप से बहुमुखी उन्नति की है। कृषि, उद्योग और तकनीकी और सर्वांगीण विकास आर्थिक विकास में अद्भुत प्रगति हुई है। भारत का विश्व के इतिहास में महत्वपूर्ण योगदान है। इसमें समझने वाली कोई बात नहीं थी। भारत एक विशाल देश है, यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। तो हम सबको पता होना चाहिए कि हमारी जो पूरी पृथ्वी है वो उत्तर और दक्षिण दिशा के हिसाब से दो गोलार्धों में बांटी गई है। जीरो डिग्री से ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध, जीरो डिग्री से नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध। और अगर हम देखें, देखो ये जीरो डिग्री ये जा रही है, इसके ऊपर वाला उत्तरी और इसके नीचे वाला दक्षिणी। और अगर पूर्व पश्चिमी के आधार पर देखें तो जीरो डिग्री ग्रीनविच जो रेखा है इसके इधर वाला ये पश्चिमी गोलार्ध और उधर वाला पूर्वी गोलार्ध, ठीक है। तो हमारा जो भारत है वह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, मतलब हम भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। इसका मुख्य भाग आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। दोस्तों अगर हम ये विश्व का मैप देखें तो हम भारत की स्थिति देखेंगे कि देखो ये जीरो डिग्री बीच में से जा रही है, ये जो आड़ी रेखाएं होती है ये कहलाती है अक्षांश और ये जो खड़ी रेखाएं होती है ये कहलाती है देशांतर। तो ये अक्षांशीय स्थिति हमारी बता रहा है आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट। तो देखो ये जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री से इधर चलेंगे तो नब्बे डिग्री टोटल इधर और नब्बे डिग्री इधर, ऐसे करके टोटल एक सौ अस्सी प्लस एक ये ले ले एक सौ इक्यासी अक्षांश है। तो हम अगर आठ डिग्री हमें देखनी हो तो बताओ किधर चलेंगे हम आठ डिग्री, क्योंकि नब्बे डिग्री पे ख़त्म हो रहा है, जीरो डिग्री से शुरू हो रहा है तो ऑब्वियसली ऊपर की तरफ ही चलेंगे। तो जीरो एक दो तीन चार ऐसे करते करते ये जो अपना भारत है, इसको थोड़ा जूम आउट कर देती हूँ मैं, ये अपना भारत है तो एक दो तीन चार ऐसे करते करते ये जो कोना है ये आएगा अपना आठ डिग्री चार मिनट, ठीक है। फिर नौ दस ग्यारह बारह तेरह ऐसे करके चलेंगे और ये जो अपना लास्ट कोना है ये है सैंतीस डिग्री छः मिनट। और कौन सा अक्षांश कौन सी दिशा में है, उत्तरी दिशा में, तो उत्तरी अक्षांश। ऐसे हम अक्षांशीय स्थिति देखेंगे। और देशांतरों की बात करें तो बताओ हम पूर्वी गोलार्ध में हैं कि पश्चिमी गोलार्ध में। मैंने क्या बोला, जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा से इधर वाला जो है वो कहलाएगा पश्चिमी गोलार्ध और पूर्वी दिशा में जो है वो कहलाएगा पूर्वी गोलार्ध। तो हम किधर हैं, हम पूर्व की तरफ हैं, तो हम कौन से गोलार्ध में आएंगे पूर्व पश्चिम के हिसाब से, पूर्वी गोलार्ध में। अब पूर्वी गोलार्ध की स्थिति हम कैसे याद करेंगे, सेम ऐसी ही प्रोसेस है कि ये जीरो डिग्री ग्रीनविच जा रहा है इधर तक एक सौ अस्सी और सेम उधर चलेंगे तो एक सौ अस्सी। तो जीरो से एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके यहाँ से शुरू करेंगे तो यहाँ आएगा अड़सठ डिग्री सात मिनट। कहाँ, क्योंकि एक से शुरू हो रहा है ना, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से हमारा जो पश्चिमी कोना है वो स्टार्ट हो रहा है। और अड़सठ के बाद में उनहत्तर सत्तर इकहत्तर ऐसे करके सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पर हमारा भारत खत्म हो रहा है। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट कौन सा देशांतर दोस्तों, पूर्वी देशांतर, ठीक है। इस तरह से हम भारत की अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति ज्ञात करते हैं। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में देश को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। अगर हम हमारी कर्क रेखा को देखें, भारत को भारत से जो है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी रेखा, जिसे हम कर्क रेखा भी बोलते हैं, लगभग देखो ये कितनी है, जीरो डिग्री, ये पंद्रह और ये तीस। इसमें स्पेशली कर्क रेखा नहीं दिखाई है, तो कर्क रेखा कहाँ आएगी, तीस से नीचे आएगी, तो ऑब्वियसली यहाँ से आएगी। और यह रेखा भारत को लगभग दो भागों में बांट रही है। कौन सी रेखा, कर्क रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम बोलते हैं कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को हम क्या बोलते हैं, मकर रेखा। तो जो कर्क रेखा है वह भारत को लगभग कितने भागों में बांट रही है, दो भागों में बांट रही है। मुख्य भूभाग के दक्षिण पूर्व में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है, बंगाल की खाड़ी में स्थित है तथा दक्षिण पश्चिम में लक्षद्वीप समूह है, अरब सागर में स्थित है। तो अगर हम देखें कि ये भारत है और भारत के इस तरफ बंगाल की खाड़ी और इस तरफ अरब सागर है, तो बंगाल की खाड़ी में जो छोटे छोटे द्वीप समूह पाए जाते हैं अपने, वो कौन से हैं, अंडमान निकोबार जो पाए जाते हैं बंगाल की खाड़ी में। और अरब सागर में जो पाया जाता है उस द्वीप समूह का नाम क्या है, लक्षद्वीप समूह है। अपनी एटलस की सहायता से आप इनको देखें। दोस्तों मैं एक बात ज़रूर कहूँगी, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ना चाह रहे हैं, मतलब ज्योग्राफी पढ़ना शुरू कर रहे हैं, तो एटलस और रफ कॉपी आपके हाथ में होनी चाहिए। जैसे ही जैसे कि हम बने भारत स्टार्ट किया तो आप एक भारत का नक्शा बना लीजिए और जैसे ही मैं बोल रही हूँ आठ डिग्री चार मिनट, तो आप मैप में अंकित कीजिए और एटलस में देखिए कि कहाँ से आठ डिग्री चार मिनट गुजर रही है, कहाँ से सैंतीस डिग्री छः मिनट गुजर रही है। जैसे मैंने बात करी अंडमान निकोबार की, तो एटलस में देखिए अंडमान निकोबार क्या है, फिर अपने हाथ से बनाए हुए मैप में अंकित कीजिए। यही ज्योग्राफी याद करने की ट्रिक है। ज्योग्राफी कभी भी रटी नहीं जाती है, ज्योग्राफी समझी जाती है। मैप आप जितने ज़्यादा बनाओगे उतने ही ज़्यादा ज्योग्राफी आपके दिमाग में जाएगी। भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिणी बिंदु जो कि इंदिरा बिंदु कहलाता है, 2004 में सुनामी की लहरों के कारण जलमग्न हो गया था। देखो दोस्तों, अभी जो हमारा दक्षिणी बिंदु कहलाता है ना, वो या तो हमारा कन्याकुमारी इस हिस्से में, और या फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्थित है, तो अंडमान निकोबार में एक पॉइंट है या वो माना जाता है। पहले इससे भी नीचे हमारा एक बिंदु हुआ करता था, छोटा सा द्वीप हुआ करता था, इंदिरा बिंदु जिसे हम बोलते थे, लेकिन इंदिरा बिंदु सुनामी आई और सुनामी में जलमग्न हो गया 2004 की सुनामी में। तो अब हमारा मुख्य भूमि पे अगर दक्षिणी हिस्सा पूछा जाए तो हमारा कन्याकुमारी है, और द्वीपों में अगर हमारा दक्षिणी हिस्सा पूछा जाए तो इंदिरा पॉइंट है, जो कि इंदिरा गांधी सॉरी अंडमान निकोबार द्वीप पर एक बिंदु स्थित है जो इंदिरा पॉइंट है, लेकिन अब यह जलमग्न हो गया है। ठीक है। आकार, भारत का भूभाग, भारत के भूभाग का कुल क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। तो हमारा क्षेत्रफल कितना है, भारत कितने एरिया में फैला हुआ है, 32.8 लाख। और अगर पूरा याद करना चाहो तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अपनी कॉपी में यह भी लिख लेना दोस्तों, क्योंकि कई बार हमारे ये जो डेटा है इन्हीं के चार ऑप्शन दे देते हैं, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ चौंसठ, पाँच सौ छियासठ, तीन सौ तिरसठ, ऐसे कंफ्यूज करने के लिए। तो पूरा भी याद कर लेना, क्योंकि हम हमारे देश का क्षेत्रफल याद कर रहे हैं। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4% है। अगर हम विश्व में देखें कि विश्व में भारत कितना एरिया घेरा हुआ है तो हमारा भारत विश्व के कुल 2.4% भाग पर स्थित है। चित्र 1.2 की सहायता से स्पष्ट है कि भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है। तो दोस्तों भारत विश्व में अगर देशों की स्थिति मतलब क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो हमारा सातवां बड़ा देश है। क्या आप लोग बता सकते हैं कि भारत से पहले जो छह बड़े देश हैं कौन से हैं? क्या आपको यह बात याद करना ज़रूरी है कि नहीं है? बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि हमसे आर एस के एग्ज़ाम में शायद एक बार जमवाया भी गया था कि भारत के ऊपर के तीन देश दे दिए गए थे और एक भारत दे दिया गया था और पूछा था कि इनको क्रम वाइज जमाओ। तो कोड मैं बता देती हूँ आपको, रू क ची स ब्रा आ, ये अपना कोड है जो भारत से बड़े राष्ट्र है, है ना। ये मैं आपको कल के लेक्चर में बताऊंगी, उससे पहले आप कमेंट करके बताइएगा कि भारत से बड़े जो छह राष्ट्र हैं वो कौन से हैं, क्योंकि ये हमें कोड मतलब ये हमें राज्य याद होने चाहिए। एक बार आप अपने स्तर पर सर्च कीजिएगा और फिर कल हम इस पर और डिस्कस कर लेंगे। भारत की जो स्थलीय सीमा रेखा है लगभग 15,200 किलोमीटर है और समुद्री तटरेखा अंडमान निकोबार द्वीप समूह समूह है और लक्षद्वीप समूह है सहित पिचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः वर्ग किलोमीटर है। देखो दोस्तों तट स्थलीय रेखा क्या होती है, देखो ये तो भारत है, इससे ज़्यादा जूम क्यों नहीं हो रहा भाई, ये इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। ये भारत है और भारत देखो, भारत की एक स्थिति है कि भारत यहाँ से नीचे वाला जो है ये तो हमारी तटरेखा जो है ये तो हमारी समुद्र में डूबी हुई है और इससे ऊपर वाली हमारी स्थल से टच है, है ना। तो आधी जो हमारी रेखा है उसे तो हम बोलते हैं स्थलीय रेखा। क्यों? क्योंकि वह स्थल से टच है, है ना, आधी आधी वाली ऊपर ऊपर वाली। और आधी जो है जो समुद्र के अंदर भारत डूबा हुआ है उसे हम बोलते हैं हमारी समुद्री सीमा। तो स्थलीय सीमा की अगर बात करें तो स्थलीय सीमा तो हमारी है पंद्रह हज़ार दो सौ, दिख भी रही होगी आपको कि हमारी स्थलीय सीमा ज़्यादा है। और अगर हमारी तटीय सीमा की बात करें तो पिचहत्तर सौ सोलह, और तटीय सीमा में हमने लक्षद्वीप वाला एरिया भी जोड़ लिया और इधर जो अंडमान निकोबार है वो भी जोड़ लिया, उनके समूहों सहित हमारी तटीय रेखा पिचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। दोस्तों ये बेसिक डेटाज हैं जो हमारे भारत के बारे में हमें याद होने चाहिए, सपने में भी याद होने चाहिए, नींद में भी कोई आपको उठा के पूछ ले तो हमें ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए, है ना। और ये शुरुआती पाठ है, थोड़ी सी फैक्चुअल चीज़ें इसमें ज़्यादा आएंगी। भारत के उत्तर पश्चिम, उत्तर और उत्तरी पूर्वी सीमा पर नवीनतम वलित पर्वत है तथा इसके दक्षिणी का भूभाग उत्तर में चौड़ा है, दक्षिण का भूभाग उत्तर में चौड़ा है तथा 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश से हिंद महासागर की ओर यह संकरा होता जाता है और पश्चिम में अरब सागर तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी स्थित है। तो ये कह रहा है कि भारत की जो उत्तरी सीमा है, भारत की जो उत्तरी सीमा है यहाँ पे नवीन वलित पर्वत, कौन सा है नवीन वलित पर्वत? विश्व का सबसे नया पर्वत है हिमालय, जो एक वलित पर्वत है, तो हिमालय स्थित है। ये कह रहा है कि भारत का जो उत्तरी भाग है वह चौड़ा है और जो दक्षिणी भाग है वह संकरा होता जाता है और हमारा जो दक्षिणी भाग है वह समुद्र के अंदर स्थित है। ये बात इसने बताई है।
ठीक है। और दक्षिण भाग में हमारे एक तरफ पश्चिम की तरफ अरब सागर और पूर्व की तरफ कौन सी खाड़ी, बंगाल की खाड़ी स्थित है। चित्र एक पॉइंट तीन में देखिए कि अक्षांश और देशांतर का विस्तार लगभग तीस है, परंतु फिर भी पूर्व से पश्चिम का विस्तार उत्तर से दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा कम प्रतीत होता है। ये कह रहा है कि अगर हम हमारा पूर्व से पश्चिम विस्तार देखें या फिर उत्तर से दक्षिणी विस्तार देखें, मतलब आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट के बीच के अक्षांश निकालो तो भी उनतीस अट्ठाईस उनतीस के आसपास आएंगे, और अड़सठ डिग्री सात मिनट से अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट के देशांतर निकालो तो भी उनके बीच का अंतर अट्ठाईस उनतीस के आसपास ही आएगा। लेकिन फिर भी यह कह रहा है कि भारत लंबा ज़्यादा दिखता है, फिर भी चौड़ा थोड़ा हमें कम दिखता है। लेकिन चौड़ा कम क्यों दिखता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से जो ये हिस्सा है ये अलग से ही निकला हुआ है। हमें लगता है भारत यहाँ ही ख़त्म हो गया, हमें लगता है भारत यहाँ ही ख़त्म हो गया, यहाँ ख़त्म हो गया, लेकिन ये हिस्सा हमारा बिल्कुल अलग निकला हुआ है, इसलिए हमें थोड़ी चौड़ाई कम लगती है इसकी, ठीक है। और गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक स्थानीय समय रेखा में दो घंटे का अंतर है, अतः बयासी डिग्री साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को मानक यामोत्तर अक्षांश माना गया है, जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर से गुजरती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। सबसे पहले तो मानक यामोत्तर अक्षांश माना किसे गया है, साढ़े बयासी डिग्री को माना गया है। और यह कहाँ से गुजरती है भारत में, यह उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर से गुजरती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है कि हमारी जो मानक अक्षांश रेखा है वह कहाँ से गुजरती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन रात की अवधि पर भी पड़ता है। ये कह रहा है कि भारत जो है, आगे और होगा शायद भारत का, हाँ, ये कह रहा है कि इधर इधर कौन है, गुजरात, और इधर है अरुणाचल प्रदेश। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक की बात करें तो हमारे जो अक्षांश हैं अड़सठ डिग्री सात मिनट, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, यहाँ के समय में और यहाँ के समय में लगभग दो घंटे का अंतर है। देखो दोस्तों, अड़सठ अड़सठ से सत्तानवे ये हमारे देशांतर है, ठीक है, सॉरी अक्ष मतलब अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट देशांतर, इतने देशांतरों के बीच में स्थित है। और हर एक देशांतर पे चार डिग्री का अंतर होता है, चार हर डिग चार मिनट का अंतर होता है हर एक देशांतर पे, ठीक है। तो मतलब कि अड़सठ डिग्री पर अगर चार बजे होंगे तो उनहत्तर डिग्री पर चार बज के चार मिनट, है ना, और फिर सत्तर डिग्री पे चार बज के आठ मिनट, फिर इकहत्तर डिग्री पे चार बज के बारह मिनट, ऐसे हर एक देशांतर पर चार मिनट की अवधि बढ़ जाती है हमारे, है ना, जैसे ही हम आगे चलते जाते हैं। तो ऐसा करके अड़सठ डिग्री से लेकर सत्तानवे डिग्री तक चले तो लगभग हमारे समय में दो घंटे अर्थात एक सौ बीस मिनट का अंतर आ जाता है। लेकिन फिर भी पूरे भारत का समय एक समान है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमने साढ़े बयासी डिग्री, देखो साढ़े बयासी डिग्री कहाँ से आएगी, ये चौरासी है, ये अस्सी है, तो इन दोनों के बीच में ये जो रेखा बना रखी है ये है हमारी साढ़े बयासी डिग्री।
इसको हमने मानक यामोत्तर अक्षांश अर्थात समय रेखा मान लिया। और इस समय रेखा का मतलब क्या है कि इस समय रेखा पर जितने बजे होंगे ना, वही पूरे देश में समय होगा, ताकि हमारे इस हिस्से की घड़ियाँ गुजरात में रहने वाले लोगों की घड़ियाँ और अरुणाचल प्रदेश में रहने वाले लोगों की घड़ियों में एक समान समय बजा हो। इसलिए हमने हमारी एक रेखा को मानक यामोत्तर अक्षांश रेखा मान लिया है। हर एक देश ऐसा करता है कि हम अपनी एक रेखा को मानक यामोत्तर अक्षांश मान लेता है और उस रेखा पर जो घड़ी में टाइम होता है वही टाइम हमारे पूरे देश में मान्य होता है। और पूरे विश्व की भी एक मानक मानक यामोत्तर अक्षांश रेखा है जो है जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा, जो मैंने आपको ये बीचों बीच जो बताई थी ये वाली रेखा, ये पूरे विश्व की मानक यामोत्तर अक्षांश रेखा है। अगर हम विश्व का समय निकालना चाहें तो इसके अकॉर्डिंग करेंगे, इस पर जितने बजे होंगे उस हिसाब से हम विश्व का समय निकालते हैं। एक चीज़ और बता दूं कि जीरो डिग्री से लेकर 180 इधर है और 180 इधर है। अगर आपको कोई समय की गणना कर दे तो मैंने क्या कहा, हर एक देशांतर पर चार मिनट का अंतर हो जाता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम इधर की तरफ जाएंगे समय बढ़ता जाएगा चार मिनट, और इधर की तरफ जाएंगे तो समय हमेशा घटता जाएगा। मतलब पश्चिम में जाएंगे तो चार मिनट कम करते जाएंगे और पूर्व में जाएंगे तो चार मिनट हमेशा बढ़ाते जाएंगे। तो अब आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि साढ़े बयासी डिग्री का क्या इंपॉर्टेंस है, साढ़े बयासी डिग्री कहाँ से गुजरती है और साढ़े बयासी डिग्री की वजह से ही हमारे पूरे भारत में समय एक जैसा रहता है। तो आज के लिए इतना ही, पंद्रह मिनट का लेक्चर हो गया, इससे ज़्यादा बड़ा होगा तो आप लोगों को थोड़ा सा बोरिंग लगेगा। तो आज हमने पढ़ा कि भारत आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश, अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पूर्वी देशांतरों के बीच में फैला हुआ है। साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है। भारत के एक और अंडमान निकोबार द्वीप समूह है जो कि बंगाल की खाड़ी में स्थित है और एक और अरब सागर में लक्षद्वीप स्थित है। भारत का सबसे दक्षिणतम पॉइंट इंदिरा पॉइंट था जो दो हज़ार चार की सुनामी में डूब गया। बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर हमारा क्षेत्रफल है और विश्व के क्षेत्रफल के हम दो पॉइंट चार परसेंट क्षेत्रफल पे फैले क्षेत्र पे फैले हुए हैं। स्थलीय सीमा हमारी पंद्रह हज़ार दो सौ और हमारी जो तटीय सीमा है या जलीय सीमा पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सोलह और हमारी मानक यामोत्तर अक्षांश रेखा है वह है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। ये जो मैंने चीज़ें लास्ट में बताई हैं इनके कॉपी में नोट्स बनाते जाइएगा ताकि वापस से जब भी आपको ज्योग्राफी शुरू करनी हो आपको वापस NCERT की किताबें नहीं पढ़नी हो, बस अपनी कॉपी खोली और थोड़ा सा रिवीजन कर लिया, वो उतना काफ़ी होगा। तो I hope दोस्तों आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को do like share and subscribe. And आपके जो कमेंट है और आपके जो लाइक शेयर होते हैं वही मुझे मोटिवेट करते हैं। तो वीडियो देखने के लिए thank you very much. Video पे अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा।